कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता राहुल गांधी पर एटी की कारेवाही को लेकर हिमालसर प्रदेश के जुलाकुलू में कॉंग्रेस ने धर्ना प्रदर्शन किया तो वहीं कॉंग्रेस कार्यालिय से लेकर टीसी कार्यालिय तक रैली निकाली गई प्रदेशन को संबोधित करते हुए विधायक सुंदर सिंग ठाकुर ने कहा कि मोदी विपक्ष को नहीं बलकी देश को कमजोर कर रहे हैं उन्होंने कहा कि पहले मोदी ने अपनी पार्टी के वरिष्ट नेताओं को खतम किया और अब हिटलर शाही सरकार चुला रहे हैं मोदी को कॉंग्रेस मेताओं से डर है यही करण है कि एडी को राहूल गांधी के पीछे लगा दिया है और एडी को इलक्षन रिपार्टमेंट की तरह यूज किया जो रहा है आप देखते होंगे कि यह जो प्रहार यह जो अजादी का प्रतिक नेशनल हराल्ड नीज पर पत्ता नव जीवन उसमें अखवार थी और जो है कौमी अवाज अखवार थी उसको जब गोरों के खलाफ अंग्रेजों के खलाफ जब लड़ाई हो रही थी तो यही अखवार उसको बाद में भारी नुकसान में वो कंपनी चलेगी उस कंपनी को क्योंकि वो आजादी के प्रतिक कंपनी है उसमें मातर 67 क्रोड रुपया उन एंप्लोईज को वलंटरी रिटाइर्मेंट पे उन्हें पेंशन के तौर पे उस कंपनी के जितने जो ड्यूस था एक्साइ कि प्रतिक उसक्वार को जो है बचाया गया है आज हमें खेद है कि जब यह न्यायले से यह मामले सारे खत्म हो चुकी है और आप देखेंगे कि इससे बड़े-बड़े मामले हैं हमिच्शा के बेटे की 50,000 क्रोड की 50,000 रुपय की कंपनी 600 क्रोड में पहुंच गी दो साल में उस पे कोई एडी का कोई उस पे कोई चान भी नहीं हो लिए लेकिन 67 क्रोड एक जहां हमारी मुख्य राश्ट्रिय पार्टी है अब भारतिये जंता पार्टी ने 12 क्रोड का वहापे दिल्ली में दफ्तर बना दिया हर जिले में 4-5 पांचा का प्लॉट करी दे उसकी को हो नहीं हो लिए हम कहरें कि आपको अगर चानभीन भी करनी है तो आप जनता के सामने चानभीन कीजिए आप यह क्या कि बारा बारा घंटे उनको बलाकर प्रत्यारित किया जा रहा है यह तो ही मिसाल हुई जैसे वीर बदर सिंग जी के पूरुब में उनकी बेटी की शाद है और वो ही उदारन ये मोदी हमारे रश्चीतर के स्तर के शिर्ष नेतरतों जिन्होंने की खिसानों के लिए आवाज उठाए आज देखें आप जो यहाँ पे जो सेना में बर्ती के लिए अगनी पत्त की जो यह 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 जना ला रहें की चार साल के लिए नौजवानों को बर्ती किया जाएगा ऐसे बहुत सारे मुद्धे इस एंकारी जो केंद्रिये जो एंडिये की सरकारे इसके खलाफ है लेकिन जब कोई भी इनके खलाफ जो आवाज उठाता है यह मोदी तो निर्दाई है इसने आडवानी को अपने पार्टी के शिर्ष नितरतों को नी छो होता है सत्ता पक्ष के साथ बिपक्ष का होना भी बहुत जुरूरी है ऐसे में जो मोदी की मंच्छा है वो सही नहीं है हमारी एक ही बात है कि शिर्ष नितरत्व से आप एक बारी में आपने इतने दिनों से आप जो बार बार जो यह समुद्धे को चलता के सामने गुम्रा गैक्त करने के लिए पेश कर रहे है इसके खुलाफ हमारी यह लड़ाई है हम राहूर गण्धी सोनिय गांदी घी और अपने शिष नितित्रतों के सब्सारे जो हमारे भूट लेवल के लोग, जिला लेवल के लोग, ग्लॉप लेवल के लोग खड़े हैं, यही मैं आपके साथ कहना चाता हूँ, यह आपके त्रेस की अजादी को लेकर भी यह बात है, अगर इसी तरह से यह हिटनर शाहिद चलती रहेगी, तो इस देश का प्राजाता तर जो है यह गाचा, संगिय गाचा यह दरशाई होकर लेए।